Hello guys and welcome back to the channel. So परसों against Villarreal we played best game of the season और विलारियल जो कि एक टफ अपोनेंट रही है हमेशा से ही, अगर हम बड़ी टीम्स की बात करें तो हमेशा से वो टफ कंपटीशन देती है, चाहे वो आप RealMadrid की बात करें या चाहे आप बार्सिलोना की बात करें। तो विलारियल वाला गेम कहीं से भी एक, एक इजी फिक्सचर नहीं था, हमें पता था कि एक टफ फिक्सचर होना है and we played one of the best game of the season. But Villarreal वाली गेम में हमें एक बुरी न्यूज़ जो निकल के सामने आई वो था DavidAlaba की इंजरी। अब जब से मैंने फुटबॉल को फॉलो करना शुरू किया है, मैंने तो कभी नहीं देखा कि किसी टीम के मेन प्लेयर्स एक बाय एक करके एसीएल की इंजरी के कारण वो बाहर हो जाए। चाहे वो आप इस वक्त मिलिटाओ की बात करें जो कि एसीएल की वजह से बाहर है, थिबो कोर्तुआ ऑलरेडी एसीएल की वजह से बाहर है, और अब जो DavidAlaba थे वो भी एसीएल की वजह से बाहर हो चुके हैं। अब अगर हम DavidAlaba की इंजरी के बारे में बात करेंगे वो वापस कब आ सकते हैं, तो अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट्स जो अभी निकल के सामने आ रही हैं कि DavidAlaba 7 से 8 महीने के लिए बाहर हो चुके हैं। और अभी इस वक्त अगर हम अपने सेंटर बैक्स की बात करें तो हमारे जो सेंटर बैक्स हैं इस वक्त हमारे पास, हमारे पास सिर्फ स्क्वाड में 2 सेंटर बैक्स हैं, एक आपके रूडिगर और एक आपके नाचो। उसके अलावा मिलिटाओ भी आपके इंजर्ड है और आपके DavidAlaba भी इंजर्ड हो गए and it's really unfortunate. DavidAlaba की इंजरी के बाद 2-3 रिपोर्ट्स निकल के सामने आई हैं कि शायद हम कोई यंग सेंटर बैक साइन करें या शायद हम किसी वेटरन जो सेंटर बैक के लिए जाएं जैसे कि राफेल Varane. पहले तो I am not against Raphael Varane signing जो कि लोन पे आते हैं, जो कि एक बेस्ट ऑप्शन होगा RealMadrid के लिए, लेकिन मैंने अपनी ज़िंदगी में काफ़ी कम देखा है कि RealMadrid में किसी, स्पेशली मैं वेटरन की अगर बात करूं तो अगर वो वेटरन को RealMadrid जाने दे और बाद में उसको कंसिडर करे वापस लाने के लिए, अगर ऐसा हो चुका होता RealMadrid में तो इस वक्त क्रिस्टियानो रोनाल्डो शायद RealMadrid के लिए खेल रहे होते या शायद वो वापस आ जाते जब वो RealMadrid में उन्होंने अपनी ट्रेनिंग रिज्यूम की थी, जब उनका मैनचेस्टर यूनाइटेड से कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट हुआ था। सेकेंडली अगर आप मैनचेस्टर यूनाइटेड की बात करें तो सपोजिंगली मैनचेस्टर यूनाइटेड या एरिक टेन हाग के हमें प्लान्स में नहीं लग रहे राफेल Varane, तो अगर उनके प्लान्स में नहीं लग रहे तो वो कोशिश ये करेंगे कि वो राफेल Varane को सेल करें ताकि उनके पास फंड जनरेट हो और उस फंड से वो किसी सेंटर बैक को ले आए जिस पे एरिक टेन हाग या मैनचेस्टर यूनाइटेड भरोसा कर सकती है। तो मुझे लगता है कि इट्स वेरी अनलाइकली कि राफेल Varane RealMadrid में मूव होंगे और मुझे लगता है कि एक हाई टाइम है RealMadrid के लिए कि उनको सेंटर बैक पेयर में अपने इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि अगर आप अपनी 2 पिछली साइनिंग्स देखें सेंटर बैक की तो वो आपकी रूडिगर और अलाबा रहे हैं। अब अलाबा जो है वो 7-8 महीने बाद वापस आ चुके हैं, अलाबा इस 30 और 30 प्लस, सेम फॉर रूडिगर। तो आपको एक सेंटर बैक चाहिए मिलिटाओ के साथ पेयर करने के लिए।
तो I believe it's high time कि आप एक यंग सेंटर बैक पे इन्वेस्ट करें, चाहे वो एंटोनियो सिल्वा होते हैं, चाहे वो गोंजालो इनाकियो होते हैं या चाहे वो लेनी योरो होते हैं, जो भी हो। मुझे लगता है कि हमें आप हाई टाइम है कि हमें एक यंग सेंटर बैक पे इन्वेस्ट करना पड़ेगा। और एक और न्यूज़ निकल के सामने आ रही है मार्का की तरफ से, और वो न्यूज़ ये है कि RealMadrid ने डिसाइड किया है वो किसी सेंटर बैक को जनवरी ट्रांसफर विंडो में साइन नहीं करेंगे। तो I think it's really terrible news, और ये ऐसी न्यूज़ है अगर ये सच है तो मेरे ख्याल से ये आपका पूरा सीज़न रुइन कर सकती है, क्योंकि we are still in December, अभी जनवरी भी शुरू नहीं हुआ। और अगर हम सेंटर बैक नाचो और रूडिगर पे पूरा सीज़न रिलाई करते हैं then it will be completely mess. और स्पेशली मैं कहूँगा कि कार्लो एंजेलोटी पे डिसरिस्पेक्ट होगा जिस तरीके से उन्होंने मैनेज किया। पहले आपने उसको फॉरवर्ड्स नहीं दिए, समा उसने मतलब काम चला दिया, और जब आप इतनी अच्छी फुटबॉल खेल रहे थे एंड अनफॉर्चुनेटली आपके David Alaba इंजर्ड हुए, तो अब ये चाह रहे हो कि आपकी जो दो सेंटर बैक्स हैं उन पे ही आप पूरा सीज़न रिलाई करो। I think this is a terrible idea, जिसका भी आइडिया। और सेकेंडली मुझे लगता है कि यही एक वजह है कि फ्लोरेंटिनो पेरेज किसी और मैनेजर के लिए नहीं जाते, और यही एक वजह है जो कि मैं चाहता हूँ कि कोई और मैनेजर आए, कोई पावरफुल मैनेजर आए जो कि फ्लोरेंटिनो पेरेज से प्लेयर्स की डिमांड करे। मुझे एक बात समझ नहीं आती कि कार्लो एंचेलोटी इतने बड़े मैनेजर हो के फ्लोरेंटिनो पेरेज के पपेट के तौर पे क्यों काम कर रहे हैं। आपने खुद को हर जगह मनवाया है, और अगर आप इस वक्त देखें तो आप RealMadrid में अच्छा कर रहे हो। अगर आपकी बात नहीं मानी जा रही तो आप जिडान की तरह रिजाइन दे के चले जाओ। आपकी लेगेसी कोई इतनी छोटी नहीं है, आपकी बहुत बड़ी लेगेसी है। अगर आप इस वक्त भी चले जाते हो या अगर आप इस वक्त भी प्लेयर्स डिमांड करते हो, और मतलब एटलीस्ट मैं चाहता हूँ कि कार्लो एंचेलोटी एटलीस्ट वोकल हो अपने डिसीजंस में, जैसे जिनेडीन जिडान थे, उनको प्लेयर्स चाहिए थे, बोर्ड ने उनको प्लेयर्स प्रोवाइड नहीं किए, उन्होंने रिजाइन कर दिया है। This is how you should be. बाकी do let me know in the comment section what do you think, किसको आना चाहिए David Alaba की रिप्लेसमेंट में, या जो RealMadrid ने जो डिसीजन लिया है जो मार्का की तरफ से, क्या वो बेस्ट डिसीजन है सेंटर बैक साइन ना करने का? Do let me know in the comment section. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अंटिल नेक्स्ट टाइम, पीस।